फर्वरी दो हजार बाइस में रूस ने युक्रेन पर हमला किया था और तब से लेकर अब तक ये युद्ध चल ही रहा है इस युद्ध में लाखो सैनिकों की बली चड़ चुकी है जबकि बड़े पैमाने पर युक्रेनियों के घर और शेहर वीरान ख़डर बन चुके हैं लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद युक्रेन ने रूस के आगे हत्यार नहीं डाले हैं वो इसलिए क्योंकि अमेरिका की अगवाई में पश्चमी देशों के हत्यारों के दम पर युक्रेन लगातार जंग के मैदान में रूसी सेना का डट कर सामना कर रहा है लेकिन युक्रेन की ये जंग अब पश्चमी देशों के बड़े से बड़े घातक हत्यारों का कबरिस्तान बनती जा रही है रूसी सेना ने युक्रेन में पश्चमी देशों के कई बड़े हत्यारों को मिट्टी में मिला दिया है रूस ने अमेरिका के अटैकमस मिसाइल सिस्टम तक को खत्म करने का दावा किया है एक रिपोर्ट के मुताबिक युक्रेन में अमेरिका के 10 अरब डॉलर से ज्यादा के हत्यार स्वाहा हो चुके है जबकि पश्चिमी देशो द्वारा युक्रेन को खेजे गए 20% हत्यार नस्ट हो चुके है और अब युक्रेन ने फ्रंट लाइन पर एक ऐसा फैसला लिया है जो इस बात की तस्दीक करता है कि युक्रेन में खुद अब अमेरिका के हत्यार युद के मैदान में टिक नहीं पा रहे हैं दर असल युक्रेन ने फ्रंट लाइन से अमेरिकी अबराहम M1 A1 टैंक को वापस बुला लिया है क्योंकि रूस के ड्रोन बड़ी ही चतुराई से अमेरिकी टैंको को ट्रेस करके उन पर हमला कर रहे है फ्रंट लाइन और उसके आसपास के इलाकों पर रूस के कई ड्रोन्स 24 घंटे मंड़ा रहे हैं जिससे इन टैंकों के लिए एक बड़ा खत्रा पैदा हो गया है लाइन पर अमेरिका के पांच M1 अबराहम टैंक को मिट्टी में मिला दिया है अमेरिका के एक अबराहम टैंक की कीमत करीब 50 लाक से 90 लाक अमेरिकी डॉलर तक है जबकि जिस ड्रोन से रूसी सेना इनहें नश्ट कर रही है उनकी कीमत मातर 30 हजार डॉलर है जो बेहद ही सस्ते हैं दरसल रूसी सेना फर्स पर्स पर्सन व्यू वाले ड्रोन से इन टैंकों की ट्रैकिंग कर रही है और मौका मिलते ही ये ड्रोन अबराहम टैंक पर हमला कर देते हैं हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ था जो अवदिव का इलाके का था यहां पर एक लैंसर ड्रोन ने अबराहम MBT टैंक पर हमला किया था और इससे पहले रूस के रक्षा मंत्राले ने भी जानकारी दी थी कि मार्च 2024 के आखिर में अवदिव का इलाके में एक अबराहम टैंक को निशाना बनाया गया था आपको बता दे कि रूस का कहना है कि 26 फरवरी 2024 को उसने सबसे पहले अमेरिका के अबराहम टैंक को ड्रोन अटैक में नस्ट किया था उसके बाद अवदिव का में 5 और 6 मार्च को एक और अबराहम टैंक कोड़ा दिया गया था और इसी दोरान युक्रेन में 3 अबराहम टैंक के नस्ट होने की खबर आई थी मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया था कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल से इस टैंक को उड़ा दिया गया था इसके बाद 20 मार्च 2024 को रूसी रक्षा मंत्राले ने चौथे अबराहम टैंक को नस्ट करने का दावा किया था और युक्रेन का पाँचवा अबराहम टैंक रूस के लैंसर ड्रोन द्वारा तबहा कर दिया गया था वहीं दूसरी तरफ न्यू यू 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 टैंस ने अमेरिकी अधिकारियों के हवाले से अपनी एक खबर में कहा है कि इस साल की शुरुवात में यूक्रेन में पाँच अबराहम टैंक नस्ट हो चुके हैं जबकि तीन मामूली रूप से एक शति ग्रस्थ हुए हैं बड़ी बात यह है कि अबराहम टैंक को यूक्रेन में आए अभी ज्यादा दिन नहीं हुए हैं पिछले साल अक्टूबर 2023 में ही अमेरिका ने यूक्रेन को 31 अबराहम टैंक भेजे थे नियुयोक टाइम्स का कहना है कि ड्रोन वारफेर की वज़े से रूस ने जर्मनी के कम से कम 30 लेपर्ड टैंक को भी नष्ट कर दिया है और जिन ड्रोन से इन टैंकों पर हमला किया गया उनको सिर्फ 500 डॉलर में खरीदा जा सकता है और इतने सस्ते ड्रोन से रूस अमेरिक टैंक को ला रहा है